और जब वो चिष्ट खाकर मतंग महामनी की कन्या ने जो मंत्र दिया, उस मंत्र को माता रती ने उस मंत्र को आराधना की और उने अपना आने वाला जन्म देखा कि वो कितना सुखन्भो करने वाली है, कितना स्रिष्टता के साथ जीने वाली है, उसने दिखा और अपने करने के कारण वो अपने उसकों आने वुल आने वालई के अड़तां facebook कि सब्सक्राइब और करके हैं और यह वह हैं आते हैं जी वह तो इसका कैसे करें यह भी इस सदोप होता है इसे मातंगी सदोपा घ्री किसी प्रकाल कि आज की दिन करणपशाचनी की साथना हो मातंगी साथना मातंगी साथना करने वाल निश्चित रूप से या तो पान खाया या लिड्डू खाया या कुछ तो भी अपने मूह में रखकर बिना बोध होए ही उस मंतर की माला पांच माला करें आप सवयम देखेंगे कि आपको उ आनतिकत और आनतिक जीवन जीने की कला को सीख जाएंगे जो मातंगी साथना करते हैं और सरवज्च उसके वर्ष में होता है अगर वो सामर्थ्यवान होता है और सामर्थ्यवान होने की क्रिया को इस मातंगी साथना को का गया है इसी प्रकार हमारे जिन में हम चक्रवर्ती विक्रमादितिका नाम सुना था जो उनके भाई भरतुरहरी और वो महाकाली के साथक थे महाकाली के साथक होने ये बात भी उनमें एक दिक्कत ये थी कि भाई, दोनों भाई भी राजी को किस तरफ राप्त कर दे विक्रमादितिका कहना ये था कि मैं इस सारी चीजें छोड़कर सन्यास लेकर चला जाओंगा और भरतरिदी का कहना था मैं इस सारे राजी को लेकर भोगूँगा महाकाली के पास दोनों गये दोनों भी एक तांत्रिक के पास जादे थे उनस तांत्रिकों से यह पूछते थे कि मेरा भाई सब को छोड़कर चला जाए और मैं राजा बन जाओं और विक्रमादी ते कह दे दे कि मैं इस सब को छोड़कर मैं सन्यास लेगा लेकिन प्रजा का कहना था कि विक्रमादी ते एक सेंष्ठ राज्या वो अगर राजा होगा तो लोग कल्यान होगा वो हम से छोड़ करने जा है सभी लोग विक्रमादित्य से प्रक्तना कर रहे थे कि तुम ही राजा बन कर रहो और भरतरहरी कहे दे थे कि मैं राजा कैसे बनू लेकिन भरतरहरी के तांतरिक नन को कहा था मैं तुझे एक मार्ग बता सकता हूँ क्या तो ऐसा कर महा काली के मंदिर में जा जा कर ये बात कर कि विक्रमा दित्य को किसी भी प्रकार को किसी प्रकार से महा काली को बली दे दे तू राजा बनेगा तो तिरकार से स्थाई तक राजा बनेगा अब उसकी ज़े क्या करना है बरतुर अभी सूशनी लगा तो उसनी खहा एक बात कर तुम दोनों मिलकर महाकाली के मंदिर को जाओ और महाकाली को मंदिर के जाने के बाद तो कहे कर दे विक्रमा दिति महाराजा को कि तो साच ठांग नमस्कार कर महाकाली को तु आज जोबी प्रणतना करेगा वो तेरी इच्छा पूर्णतरी दोनों भाईत महाकाली के पास जाना था लेकिन इससे पहले विक्रमा दिते की जो गुरू थे उन्हें कहा कि हे विक्रमा दित तो जाने से पहले एक बात सोच ले तेरा भाई तेरी इच्छा पूर्ण करने के लिए महाकाली के साथ अगर वो हाता है तो कुछ दाल में काला है तुछ जागर अकेला भी प्रार्थना कर सकता है लेकिन वो क्यों आना चारा है फिर इसका ज्यान कैसे हो तो उन्हें कहा इस संसार में वाई रूप से एक यहां के वट उषपर वेताल रहता है वो सब कुछ जानता है वो महाकाली का गण है अगर तू उसको जाके पूछता है तो तेरी इच्छा पूर्ण होगी और वो क्या करना है तरी यह उन्हें बता देगा विक्रमादिते गए तो उन्हें वट उषपर कुछ भी नहीं दिखा तो उनके गुरु ने जो मंतर दिया और कहा कि इस प्रकार तो यह आज हो रिका के दिन पूर्णिमा के दिन इस साथना को पांच बार कर वेताल आ जाएगग वेताल आया और वेताल ने आने के पाल विक करा रहा है तो विक्रमादिते को वेताल ने हसकर कहा कि यह विधाने में तुझे बताता हूं तो जब भी महाकाली के पाल जाएगा मैं जैसा कहता हूं वैसा कर उस वेताल ने विक्रमादिते को बतलाया कि तुझे इस प्रकार करना है जब दोनों मिलकर महाकाली के पास गए तो भरतुर हरी ने कहा देख भाईया विक्रमा देती है तुझे अभी माता काली के चरणों के दोनों अंगूठों को देखकर तेरा सरत कर साश्टांग नमस्कार करना है तो साश्टांग नमस्कार कर ले तेरी इच्छा पून हो जाए गा तब वेताल को इसने याद करके कहा कि अब क्या भाईया मुझे ये पता है निए साश्टांग नमस्कार किसे कहते है किस तरह साश्टांग नमस्कार नमस्कार अपना तो एक यांग है साश्टांग कहा है आठ अंग कहा है ये दो बता अब भरतुरहरी को लगा कि इसको इतना भी नहीं मालूँ अरे बेटा आश्टांग का मतलब होता है एक सर, दोनों बाव, दोनों घुटने दोनों पैर और अपना पे इस प्रकार आठ अंग हुए यह आठ अंग भी जब शरीर को लगाते नमसकार करते हैं, उसको शाष्टांग का गया है भाईया यह नमसकार तो मुझे करने ही नहीं आता आप बताओ ना भरतुरहरी बुले इसको तो मुझे ज्ञान नहीं है अपन कर देंगे, भरतुरहरी जैसे ही नमसकार करने लेड गये, विक्रमादितने अपने तल्वार भाईय और भाईय को खत्म दिया, एक ज्यान विताल ने दिया था कि तो ऐस प्रकार कर भाईय को तेरा काम हो जाए लेड़ जब भरतुरहरी का सरकट गया, तो फिर विक्रमादितने महाकाली से प्राट्थना कियर कहा कि मेरे भाई की इस दुष्टता को आप श्मा करो और मेरे भाई को फिर जिंदा कर दो महाकाली ने भरतुरही को जिंदा कर दिया और भरतुरही जब खड़ा होकर हुआ, देखा तो भाईया, तुने जो गलती करनी चाही थी मुझे मारने की तुने योजना बनाई थी उस योजना को मैंने वीतान साथना से उस योजना को मैंने खतम कर दिया है और वीतान मुझे बताया थे कि तो ऐसा करने वाला है मैं तुझे उस ग्ञान को देने के लिए किया आज तु जिन्दा है अब तु चाता है तो मैं राज्य देकर जरे जाने के लिए तैयार हूँ तब भरतररी को पश्चाताब हुआ और वह भाईया को कहा कि नहीं तु ही राजा बंजा मैं इस अंसार को छूड़ जाता हूँ जिन्रक को अध़े को अध़े ऊंसार में बहुत इस रिष्टता के साथ अध्यभट आज बहुत ऐंको कहते हैं मैं तुम्हें छोड़कर एक मिनिट के लिए नहीं रह सकती, तुम्हें बहुत प्रेम करती हूं। तो भरतर ही राल्या को लगा कि इस तरह ये रोज मेरे को प्रेम करती हैं। तो अगर वो कहता है कि मैं मर गया तो तू कैसा करोगी। भुले मैं तो मर जाते हैं तो मैं मैं मतिये मर जाओंगी, सती जाओंगी, ऐसा नहीं हो सकता, मैं पहले मरूँ और तुम बाद में मरें। मैं तो तुम्हें बहुत प्रेम करती हूं, मैं पहले ही मर जाओंगी। भरत्ररी को लगा कि सच्वुचे मरती हैं एक बार देखेंगे तो सही क्या होता है भरत्ररी जंगल में गया और अपने कपड़ों को किसी जूर्चे पशु के रख्ट में भिगो कर अपने सैनिकों से कहा कि पत्नी को जाकर कहें दे कि राजा को शेर की साथ लड़ते हो हैं मर कि राजा को शेर ने खा लिया है और राजा मर गए उसी क्षण एक मिनट भी नाविजार करते हुए पिंगला ने चिता रचाई उस कपड़े को आपने हाथ पर लेकर आगला कर सती हो गई जल गई जल यह बात भरत्ररी को मालू हुए कि मेरे पत्नी इतना मेरे से प्रैम कर आए तो मेरे मैंने पत्नी के साथ घूर हनिया कि आए मेरी पत्नी अनाशकूर से मर गई ऐसा बहुत ही रोने लेगे तीन तीन चार शार दिन होगे वह वहीं रोने रोते हुए बैट गए उस समय गोरफनार जी वहीं से गुजर रहे थे तो सभी प्रजानी कहा कि हमारे प्र गुरफनार जी आप तो महान संत कहलाते हैं महान यूगी कहलाते हैं कुछ ने कुछ करो भरतुरह जी को बाहर ला लो गुरखनाजी भरतुरहरी यहां समशान में रो रहे थे तो एक मटकी के हंडी लेकर भरतुरहरी उनके पास से जा रहे थे जाते जाते ठोकर लगी और गिरे और नीचे हंडी गिरके तूट गई अब भर्तुरहरी उस भर्तुरहरी गुरखनाजी जो थे भर्तुरहरी से भी जोर-जोर से चिला कर रोने लगे भर्तुरहरी से भी जोर-जोर से चिला रहा है एई भाई क्या हो आइसा क्यों चिला रहा है मरी क्यों डिस्टप कर रहा है तो उसने का मेरी हंडी टूट गई सुनाइं यहाइए घ्रत्वर्यनाम का राजा उसकी पत्नी कई तो नались हे अब तो मैं मेरी gettin yuk ने हुने ने हो गई दो ब्रत्नी फ injustice गना मैंया मही कि ज़िते हरे चिकर नहींहीं करती जेका ठरीम इसाई हुं नहीं नहीं मैं इसके साथ ही मर जाओंगा तो उसने कहा कि मैं तेरी हंडी तेरे को लाके दे सकता हूं ऐसे हजार सव हंडिया लाके दे सकता हूं क्या तुम मेरे पिंगला को लाके दे सकते हो तो गुरकनाथ ने कहा मैं तुम्हारे पिंगला को अगर लाके दे दूं तो तु करने का हो सकता है तुम पहले मेरे वचन दो कि तुम स्मशान शोड़कर फिर राज्य में जाओगे राजा परत्रहणी ने एक एक सोड़ हंडिया मंगवाएं और गुरह नाथ में अपने संजीवने मंतर से उस राख पर पानी जैसे इच्रिका एक सोड़ पिंगलाएं खड़ी हो गए और तेरी पत्नी को पहिचाना परत्रहणी देख रहे थे कि अपने पत्नी कौन है एक स्वाट सेम स्क्रिया थे había जान सकता तो उसके प्रेम करता है और यहीं जगा तेरी पत्नी रहती तुभ एक सोड़ भात्रहणी किस्टी करता हो देख और तेरे को पहिचानती है यानी प्ईचानती है तो ने घञा ठीक है करके बदाऊ भात्रहरी के एक सो औरफ शरीर को निरमान किया और कहा है पिंगला तू तेरे पती को पहचान तेरे पती को इन एक सोट फुद्रों में से तेरा पती कौन है उसके लिए पहचान उसके लिए देख ले उसको फुकार तो वो वहां खड़े खड़ी एक कहने लगी कि हे नाथ मुझे यहां से चली जा रहे हूं और मैं घर में वो खीर पका रहे हूं जो तुम्हें बहुत पसंद है इच्छा हो तो आओ नहीं तो मुझे चली गए एक स्वास में से सच्चा भरतर रिदी था उसके पीछे गया और उसने कहा कि देख पहचान ले इसकी पहचाने लेकिन यह कारे तू नहीं कर सका इसलिए पतनी का प्रेम तेरियों पर ज़्यादा है अब पिंगला को छोड़ दिया जा उसके बाद में वेरा किष्टक हुआ और ने इस रूंगार शितक से वेरा किष्टक लिखा ऐसे भरतर था, 36 कहते हैं, सिहासन 32 कहते हैं, उस 32 युगियों का आसन उनके पास था, यह उनी की देन थी, इस साधनाओं से वो महराजावी चक्रवरती हुए, लोग कल्यान उनोंने किया, उनके पास सारा आईश्वारी था, जितने दिन विक्रमा देती कहते हैं, राजमे रेते थे, उन्हें वोई उजेंटी नगरी को महाकाल को इन उस्थापना की, विक्रमा देती कहा, एक समवद भी चलता है, जैसे शालिवान शक्रे, विक्रम समवद भी चलता है, ऐसे महान युद्धाएं हैं, या ऐसे महान राजाएं हैं, जिनको ये वेताल सिद्धिती और वेताल मुश्रीव का गण, महाकाल का गण और महाकाली का गण कहा जाता है, उसके साथना भी आज हुजिका दिन करते हैं, इसलिए कि हमें वो ज्ञान प्राप्त हैं, जिनको जो साथना करके अपनी जिवन को उज्ड़ बनाना है, चक्रवर्ती बनाना है, ज्ञान प्राप्त करना है, आनन्द प्राप्त करना है, सुख प्राप्त करना है, आज आपकी जिवन में नहीं कहता कि आपको ओई देवता को प्रतेक्श करो, आज नहीं कहता कि तुम अध्यात में योगी बनो या तुमारे कुंड़ने इंड्यागरेंट करो कुछ नहीं कहता तुम आईश्वत यवान बनो आनंदी बनो सुखी बनो इसके लिए साथना प्रदान कर रहा हूं आपको जो भी साथना इन तीनों में अच्छे लगे ओ कि इसमें साथना सिद्ध होने लगती है साथना सिद्ध प्रतिक्षा प्रतिक शुरुप से निश्चे तुरुप से होती है ये जन्मन ही अगला दिमों किसी जन्मन जो आपकी साथना जो बीज बोया है तो भुक्ष्र होगा ही फल देगा ही बीज अगर बोते हैं बहुत से करोगे तो ये साधना एक एक झी तो हरूर फल ने की फल भुतानोन अ बहुत दिनों की बाद कभी-कभी हमारे जिब काफ़ी जी कहते हैं मुझे बोरी क्या है जी क्हा हमारे दोस्त है साधना तुम करके तो देखो, वो अचानक थनवान नहीं हुआ, उसके पीछे जो कोई भी शक्ति थी, जो कोई भी दिविता थी, उसकी साधनाओं का बल था, आज मैं तुम्हें भी अशिर्वाद देता हूँ, क्या इसी साधना है, आप संपन करें, और दिविता को प्राप्त करें, जो मार्ग पर्मपुणी सद्गुरदीर साभ मिखले शांजी ने बताया है, हम उस मार्ग पर चलते हुए, आगे बढ़ेंगे कि आने वाला हमारा कल क्या हूँ, आने वाले कल में हमें क्या करना है, हमें सिधार्शम पोचने के लिए साधनाओं की सामर्थिवान, दरिद्र और नहीं रेना चाहिए, अगर मेरे गुरुजी का शिष्य है, तो वह धनवान और सोख्या और आन्दित होना ही चाहिए, ऐसा हो ही ने सकता क्यों करीब है, मुझे आज भी याद है, पहली बार में जब गुरुजी को दो बस लेकर साधनाओं के लिए बिंगलोर गया था, स्केबल मेरे ही लोग थे, दो बस वाले लोग और बंगलोर के करना टकले के पांच दस लोग थे, शिवी रारंब हुआ, तो गुरुजी को बहुत खुशी हुई कि मैंने दो बस के लोग-लोगों को लेकर आया है, और मुझे कनड़ा और ये भाशा हैं आती है, तो गुरु गुरुजी ने बुला कर मेरा नाम लेकर स्टेज भी बुला है, और मुझे गुरुजी के सामने बात करने के लिए गुरुजी कह रहे हैं, तो मैंने उठकर गुरुजी को नमस्कार करते हुए, मेरे आंकों में आंस वाते हुए मैंने कहा, एक मैं मिट्टी के धूल के बरा तो गुरुजी ने मेरे हाद से माइक खींच लिया मैं परिशान हो कहा है मैंने क्या किलती करिया गुजी ने कहा ये जोशी है ना ये नहीं जानता जिसने नाराइंदत स्रीमानी सद्गुर्दे की चरण पुड़े वो अकिंचन और धूल हो ही नहीं सकता तो धनवान ही होता है और अईश्वर्यवान होता है वो अकिंचन नहीं हो सकता और उसके बाद मैंने कभी कितनी सभाएं कितनी शीवर्वे कभी मेरे मेरे को अकिंचन ये आसमर्थ में ने कहा मैंने समर्थवान कहा आपको भी मैं वही कह रहा हूँ आगर आप गुरु मंद्रिश प्रक्रटिंग गुरु चादर पहे हैं तो आप अकिंचन नहीं है असादर नहीं है गरीब नहीं है आप धनवान है आईश्वारिवान है इसोग क्या आना है अनल्द आपके साथ है हमाएं उन साथनाओं को आपको करने के लिए कहता हूँ और कल सुधे भी इन सभी साथनाओं से जिवे साथना की सुभी प्रदान करूंगा अभी होली का स्तोत्र और चिनमंबी लेकर हम होली का दहन के पास जाएंगे इसके बात का कारिकरम को काडेजी समझाएंगे क्या खान झाल